Hello friends, welcome to the Success Kendra. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बिहार दरोगा पीटी एग्जाम के लिए करंट अफेयर्स का टेस्ट नंबर 24 डिस्कस करेंगे। दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने टेस्ट नंबर 1 से लेकर के 23 तक को कवर कर लिया था। तो जिन साथियों ने टेस्ट नंबर 1 से लेकर के 23 तक वाली वीडियोज़ को नहीं देखा है वो देख लेंगे। इन सभी वीडियोज़ का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और दोस्तों, चैनल पर अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और इस बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी मैं बिहार दरोगा 2020 से संबंधित कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। पहला प्रश्न देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि हाल ही में यह रिपोर्ट प्रकाशित की गई है। प्रश्न है कि भारतीय अपराध record bureau NCRB national crime report bureau द्वारा प्रकाशित अपराध 2019 रिपोर्ट के अनुसार अनुसूचित जातियों यानी कि शेड्यूल कास्ट के खिलाफ अपराधों के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है। तो ध्यान से सुनिए, यह रिपोर्ट जो है उन्नीस सौ तिरपन से प्रकाशित हो रही है, ठीक है। और इस वर्ष इस रिपोर्ट का यह सड़सठवां संस्करण था। अगर बात करें एनसीआरबी का, तो यह जो है गृह मंत्रालय के अधीन काम करता है। इसका हेडक्वार्टर जो है नई दिल्ली में है और प्रेजेंट में इसके निदेशक जो हैं वो हैं रामफल पवार। इनका नाम आप ज़रूर याद रखिएगा, रामफल पवार। अगर हम बात करें कि अनुसूचित जातियों के खिलाफ अपराधों के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है, तो ये रहा है उत्तर प्रदेश, दूसरा स्थान पर राजस्थान और तीसरा स्थान पर जो है बिहार रहा है। उसके बाद अगर बात करें हम एसटी के खिलाफ यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब के खिलाफ अपराधों के मामले में कौन सा राज्य जो है शीर्ष पर रहा है, तो ये रहा है मध्य प्रदेश पहले नंबर पर, उसके बाद दूसरे नंबर पर राजस्थान रहा है और तीसरे नंबर पर उड़ीसा रहा है। तो आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स। दूसरा क्वेश्चन है कि भारतीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो द्वारा प्रकाशित अपराध 2019 रिपोर्ट के अनुसार महिलाओं के खिलाफ अपराधों में 2018 की तुलना में 2019 में कितनी प्रतिशत की वृद्धि हुई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 7.3 प्रतिशत की वृद्धि हुई है, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा अपराध के मामले जो हैं उत्तर प्रदेश में दर्ज किए गए हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, तीसरा प्रश्न कि 2 अक्टूबर 2020 को महात्मा गांधी की कौन सी जयंती मनाई गई। तो 2 अक्टूबर 2020 को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की कौन सी जयंती मनाई गई है, तो आपको बताने हैं। तो देखिए, सबसे पहले जानिए कि ये जो 2 अक्टूबर का दिन है, इस दिन को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस के रूप में मनाया जाता है। महात्मा गांधी की कुछ महत्वपूर्ण पुस्तकें हैं जैसे कि Hind Swaraj, my experiment with truth और इनकी जो समाचार पत्र पत्रिकाएँ थी वो थी हरिजन। याद रखिएगा ये किस भाषा में थी, तो गुजराती में थी। उसके बाद अगर बात करें यंग इंडिया, तो यंग इंडिया जो पत्रिका थी ये अंग्रेजी में थी, ध्यान रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। और 1932 में जो है महात्मा गांधी ने हरिजन स्वयंसेवक संघ की स्थापना किया था और टाइम्स पत्रिका ने 1930 में जो है गांधी जी को जो है ध्यान रखना है आपको, पर्सन ऑफ द ईयर घोषित किया था 1930 में टाइम्स पत्रिका ने। और इस वर्ष महात्मा गांधी की एक सौ इक्यावनवीं जयंती मनाई गई है। ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय जो है अहिंसा दिवस 2020 किस तिथि को मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2020 किस तिथि को मनाया गया? तो अभी मैंने बताया कि ये मनाया जाता है 2 अक्टूबर के दिन, ध्यान रखिएगा। और इस वर्ष इसकी थीम क्या थी, तो आपको याद रखना है, इस वर्ष की थीम थी Gandhi at the rate one fifty, एक सौ पचास, शांति और विकास के लिए एक अहिंसक रास्ता। याद रखिएगा, एक बार और मैं रिपीट करता हूँ, गांधी एट द रेट एक सौ पचास, शांति और विकास के लिए एक अहिंसक रास्ता। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा। पांचवा क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास बोंगो सागर का दूसरा संस्करण बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया है? तो ये नौसैन्य अभ्यास है बोंगो सागर, इसका दूसरा संस्करण बंगाल की खाड़ी में, आपको ये जगह भी याद रखना है, बंगाल की खाड़ी में आयोजित किया गया है। यह भारत और बांग्लादेश के बीच द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास है। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसका दूसरा संस्करण था इस वर्ष, और पहला संस्करण जो इसका आयोजित किया गया था वो कब किया गया था? 2019 में, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग अटल सुरंग का उद्घाटन किया। इस सुरंग की लंबाई कितनी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स। इससे पहले हम लोगों ने सेट नंबर एक से लेकर के तेईस तक को कवर कर लिया था और साथ ही साथ प्रैक्टिस सेट एक से लेकर के सत्रह तक को कवर कर लिया था। तो जिन साथियों ने इन सभी VIDEOS को नहीं देखा है वो देख लेंगे, सबका लिंक जो है मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो ध्यान से सुनिएगा। इस सुरंग का नाम पहले क्या था? रोहतांग सुरंग था, और इसका नाम जो है अब अटल सुरंग रख दिया गया है। ये हिमाचल प्रदेश में है और लेह को मनाली से जोड़ता है। किसको? लेह को मनाली से जोड़ता है। और इसकी जो लंबाई है ये आपसे पूछी जा रही है, तो इसकी लंबाई है नौ दशमलव जीरो दो किलोमीटर, यानी कि ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर चौड़ाई पूछी जाए तो चौड़ाई याद रखिएगा, इसकी चौड़ाई कितनी है? इसकी चौड़ाई जो है दस मीटर है। ठीक है फ्रेंड्स, ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भारतीय वायुसेना दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो भारतीय वायुसेना दिवस जो है प्रतिवर्ष आठ अक्टूबर के दिन मनाया जाता है। अगर बात करें हम कि थल सेना दिवस कब मनाया जाता है तो पंद्रह जनवरी के दिन मनाया जाता है। और नौ सेना दिवस जो है ये चार दिसंबर के दिन मनाया जाता है, आपको ध्यान रखना है। वर्तमान में अगर बात करें कि भारतीय वायुसेना के अध्यक्ष कौन है तो वायुसेना अध्यक्ष हैं आर के एस भदौरिया, आपको इनका नाम याद रखना है, आर के एस भदौरिया। चलिए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन करते हैं, और वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और एक शेयर जरूर कर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है कि स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 के अंतर्गत स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय में प्रथम स्थान किस राज्य को प्राप्त हुआ है? तो केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 दिया गया। यह जो है तीन मिशन के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। पहला है स्वच्छ सुंदर सामुदायिक शौचालय, जो कि आपसे प्रश्न में पूछा जा रहा है। दूसरा है सामुदायिक शौचालय अभियान और तीसरा जो कैटेगरी है गंदगी मुक्त भारत। ये तीन श्रेणी में दिया गया है। अगर बात करें कि स्वच्छ सुंदर, ये जो आपसे प्रश्न में पूछा जा रहा है, सामुदायिक शौचालय के श्रेणी में किसको पहला स्थान मिला है, कौन सा राज्य जो है उसको पहले स्थान पर दिया गया है, तो याद रखिएगा ये दिया गया है गुजरात को। ठीक है फ्रेंड्स, अगर बात करें दूसरे में कि सामुदायिक शौचालय अभियान में, तो ये भी गुजरात को दिया गया है। और गंदगी मुक्त भारत मिशन के लिए हरियाणा राज्य को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है। सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, गुजरात। और ये जो पुरस्कार है किसके द्वारा जो है प्रदान किया गया है, तो यह पुरस्कार जो है किसके द्वारा, जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के द्वारा दिया गया है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में चर्चा में रहा कैट क्यू क्या है। देखिए कहीं कहीं आपको कैट क्यू ऐसे भी मिलेगा और कहीं कहीं कैट क्यू ऐसे भी मिलेगा। ठीक है, तो कैट क्यू क्या है, हाल ही में ये चर्चा में रहा था। तो देखिए चीन में एक नए वायरस कैट क्यू को लेकर के भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी कि आईसीएमआर ने, ध्यान रखिएगा आईसीएमआर ने चेतावनी जारी की है। यह वायरस जो है सुअर और क्यूलेक्स मच्छर, याद रखिएगा सुअर और क्यूलेक्स मच्छर से फैलता है। ठीक है, सही आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन डी वायरस है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, दसवां प्रश्न कि इनमें से कौन सा देश क्वाड का सदस्य नहीं है? क्वाड का सदस्य नहीं है क्यू यू ए डी। तो ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, क्वाड में जो है भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका, चार देश हैं। एक बार और मैं रिपीट कर देता हूं, भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका हैं। और ये चर्चा में इसलिए है कि 6 अक्टूबर को जो है क्वाड के विदेश मंत्रियों के बीच बैठक जापान की राजधानी टोक्यो में होगा। कहाँ होगा? जापान की राजधानी टोक्यो में होगा। ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसमें भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर जो हैं हिस्सा लेंगे। ठीक है, आपको ध्यान रखने हैं। तो चार देश हैं इसमें से, संयुक्त राज्य अमेरिका है, भारत है, ऑस्ट्रेलिया है और जापान है। चीन इसका सदस्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा ग्यारह नंबर कि भारत ने किस देश के साथ बौद्ध संबंधों को बढ़ावा देने के लिए पंद्रह मिलियन अमेरिकी डॉलर की घोषणा की है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये किया है श्रीलंका के साथ। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। अगर बात करें श्रीलंका की, तो श्रीलंका के राष्ट्रपति का नाम आपको याद रखना है। यहाँ के राष्ट्रपति हैं गोतबया राजपक्षे और यहाँ के प्रधानमंत्री जो हैं वो है महिंदा राजपक्षे। ये दोनों जो हैं भाई हैं। और अभी फरवरी 2020 में श्रीलंका के राष्ट्रपति गोतबया राजपक्षे भारत की यात्रा पर आए थे, तो आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि 10 बार बिना ऑक्सीजन के माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने वाले स्नो लेपर्ड के नाम से विख्यात आंग रीता शेरपा का हाल ही में निधन हो गया, वे किस देश के थे? तो देखिए ये जो आंग रीता शेरपा हैं इनको स्नो लेपर्ड के उपनाम से जाना जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। एक प्रश्न तो यहाँ से आपसे पूछा जा सकता है। और ये 10 बार जो है माउंट एवरेस्ट पर बिना ऑक्सीजन के चढ़ाई करने वाले पहले व्यक्ति थे। और ये कहाँ के हैं? ये नेपाल के हैं। ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर बात करें फ्रेंड्स कि बिना ऑक्सीजन के भारत के पहले व्यक्ति कौन है जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़े थे, तो याद रखिएगा शेरपा अंग दोरजी। ठीक है, शेरपा अंग दोरजी ये भारत के थे जो बिना अंग हो जाएगा ये दोरजी बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट पर चढ़े थे। अगर बात करें कि एवरेस्ट की चोटी पर सबसे पहले चढ़ने वाले पुरुष कौन थे, तो भारत के तेनसिंह थे और तेनसिंह नॉर्वे और जो है न्यूजीलैंड के एडमंड हिलेरी थे, ध्यान रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, अगर बात करें कि भारतीय महिला जिन्होंने एवरेस्ट शिखर पर चढ़ाई की है सबसे पहले, तो ये है बचेंद्री पाल और लगातार दो बार एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाली भारतीय महिला है संतोष यादव। तो सब कुछ आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में जारी state of young child in India report की young child environment index, young child environment index E C I E C E I में बिहार का रैंक क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस प्रश्न का सही आंसर क्या हो जाएगा? बिहार का रैंक जो है वो 23 है, आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें पहले स्थान पर कौन सा राज्य है, तो पहले स्थान पर केरल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 14 की पुस्तक क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस के लेखक कौन है? क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस के लेखक कौन हैं? तो इसके लेखक हैं Smriti Irani. Option C correct answer हो जाएगा। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि स्मृति ईरानी के पास कौन कौन सा मंत्रालय इस समय वर्तमान में है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि जनवरी 2020 में जारी ग्रीन पीस इंडिया रिपोर्ट के अनुसार भारत का सबसे कम प्रदूषित शहर कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर के बारे में हम लोगों ने चर्चा किया था। सबसे ज़्यादा प्रदूषित शहर झरिया था, दूसरे स्थान पर धर्माद था और कम प्रदूषित शहर के मामले में लुंगलेई है। याद रखिएगा कौन सा शहर है? लुंगलेई है। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में चर्चा में रहा मेकेदातु परियोजना किस नदी पर निर्मित है? तो देखिए मेकेदातु परियोजना जो है इसको लेकर के कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच विवाद रहा है और ये हाल ही में चर्चा में रहा था और ये जो है कावेरी नदी पर है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा कि हाल ही में चर्चा में रहा नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य को लेकर के वहाँ के जो पॉलिटिक पॉलिटिकल कार्यकर्ता हैं और जो राजनेता हैं उन्होंने इसको टाइगर रिजर्व बनाने की मांग की है। और ये जो है कहाँ पे है नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य? ये गोवा में है। ऑप्शन ए इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। और आप लोग गोवा के जो प्रेजेंट में सीएम कौन है उनका नाम आप कमेंट करके बता दीजिए।
क्वेश्चन नंबर अठारह है कि किस राज्य की सरकार ने हाल ही में सरकारी नौकरियों में राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पदक विजेता खिलाड़ियों को पाँच प्रतिशत आरक्षण देने का निर्णय लिया है? इस प्रश्न को हमने पिछले वीडियो में कवर किया था, तो आपको पाँच सेकंड का समय मिल रहा है, आप लोग इसका आंसर कमेंट करके बता दीजिए। जिनको नहीं मालूम है थोड़ी देर में मैं आपको आंसर बता देता हूं आगे में, ठीक है। पाँच प्रतिशत का आरक्षण देने का निर्णय लिया गया है किनको? तो अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय पदक विजेता खिलाड़ियों को ये किस राज्य सरकार ने ऐलान किया है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि नवंबर 2019 में अरुणाचल प्रदेश में पहला हिंदी समाचार पत्र लॉन्च किया गया है जिसका नाम है, तो देखिए पहला हिंदी समाचार पत्र, इसका नाम क्या है? इसका नाम है Arun Bhoomi. Option number C जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा एक पहला टीवी चैनल प्रधानमंत्री मोदी के द्वारा लॉन्च किया गया था, उसका नाम था अरुण प्रभा। याद रखिएगा ये डीडी अरुण प्रभा इसका नाम था, ध्यान रखिएगा इंपॉर्टेंट है। और अभी हम लोगों ने जो पिछला प्रश्न देखा था इस प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में किस भारतीय अभिनेता को गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है गोल्डन ड्रैगन अवार्ड। तो देखिए कार्डिफ में, कहाँ आपको याद रखना है, कार्डिफ इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में, कार्डिफ इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में नवाजुद्दीन सिद्दीकी को गोल्डन ड्रैगन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि गुलबेकियन पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो मानवता के लिए पहला गुलबेकियन पुरस्कार 2020, ये पहला गुलबेकियन पुरस्कार है मानवता के लिए, इसलिए इम्पोर्टेंट है। ये किसको दिया गया है? तो ये दिया गया है स्वीडन के क्लाइमेट एक्टिविस्ट ग्रेटा थनबर्ग को। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा इनको 2020 के नोबेल शांति पुरस्कार के लिए नामित किया गया है, ठीक है फ्रेंड्स। और कुछ ही दिनों के बाद नोबेल पुरस्कार की घोषणा भी की जाएगी। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड आईएमएफ के प्रबंध निदेशक कौन हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए आईएमएफ की बारे में थोड़ा सा जान लीजिए। इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। उसके बाद अगर बात करें तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो अमेरिका के वाशिंगटन डीसी में है और इसमें जो मेंबर्स हैं वो एक सौ नवासी देश जो है इसके सदस्य हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और आईएमएफ के वर्तमान में प्रबंध निदेशक जो हैं ये हैं क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा। ऑप्शन बी जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। और याद रखिएगा ये कहाँ की हैं? तो ये बुल्गारिया की हैं। किस देश की हैं? तो ये बुल्गारिया की हैं, आपको ध्यान रखना होगा। अगर बात करें हम यहाँ गीता गोपीनाथन की, तो ये भारतीय मूल की अमेरिकी नागरिक हैं और अमेरिकी अर्थशास्त्री हैं। और ये जो हैं अभी वर्तमान में आईएमएफ की जो है मुख्य अर्थशास्त्री यानी कि चीफ इकोनॉमिस्ट हैं, याद रखिएगा। डेविड मलपास जो हैं ये कौन हैं? तो डेविड मलपास वर्तमान में विश्व बैंक के अध्यक्ष हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि ऑपरेशन नमस्ते का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? ऑपरेशन नमस्ते का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो सही आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, भारतीय सेना द्वारा कोरोना के खिलाफ एक अभियान था। और वर्तमान में भारतीय सेना के अध्यक्ष कौन है? मनोज मुकुंद नरवणे हैं, आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए कि सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2020 में भारत का स्थान क्या है? अंग्रेजी में इसको कहा जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2020। टोटल 166 देशों की सूची में भारत का स्थान जो रहा है वो 117वां रहा है। ध्यान रखिएगा, पहले स्थान पर स्वीडन रहा है, दूसरे स्थान पर डेनमार्क रहा है, तीसरे स्थान पर फिनलैंड रहा है और सबसे आखिरी जो 166वां स्थान रहा है वो रहा है सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक का, सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक का, ध्यान रखिएगा। चलिए, और इसको जारी कौन करता है? इसको जारी करता है सतत विकास समाधान नेटवर्क। अगला क्वेश्चन देखिएगा 25 नंबर के हाल ही में किस अभिनेता या अभिनेत्री को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की ओर से प्रतिष्ठित SDG special humanitarian action award से सम्मानित किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये किया गया है सोनू सूद को। ध्यान रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोरोना जो काल में कोरोना के वायरस के जो महामारी चल रहा था उसमें इन्होंने काफ़ी मानवतापूर्ण कार्य के लिए इनको यह पुरस्कार दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिएगा कि नाटो का 30वां शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो आपको ध्यान रखना है, नाटो का फुल फॉर्म होता है North Atlantic Treaty Organisation, North Atlantic Treaty Organisation, और इसकी स्थापना 1949 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है। कहाँ है फ्रेंड्स? बेल्जियम के ब्रुसेल्स में है, आपको ध्यान रखना होगा। और इसमें टोटल 30 सदस्य देश हैं और आखिरी जो 30वां सदस्य देश बना वो कौन सा देश बना है, आपको ध्यान रखना है। तो 2019 में 30वां सदस्य इसका बना नॉर्थ मैसेडोनिया। कौन? नॉर्थ मैसेडोनिया इसका 30वां सदस्य बना है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ मैं लिखता हूँ नॉर्थ मैसेडोनिया। और इसका जो 30वां शिखर सम्मेलन आयोजित किया गया था ये लंदन में किया गया था। ऑप्शन बी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि विश्व का पहला गोल्ड प्लेटेड होटल किस देश में खोला गया है? तो देखिए ये जो है होटल, इसमें सभी वस्तुएं जो हैं यहाँ की लगभग 24 कैरेट सोने से बनी हुई हैं। ठीक है, और इसको खोला गया है वियतनाम की राजधानी हनोई में, आपको ध्यान रखना है। ठीक है फ्रेंड्स, वियतनाम की राजधानी हनोई में। अगर बात वियतनाम की करें तो यहाँ की मुद्रा आपसे पूछा जाता है, तो वियतनाम की मुद्रा जो है वो है डोंग, याद रखिएगा। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। 28 नंबर है कि निम्नलिखित में से किस स्टेडियम का नाम बदल करके अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया है। तो देखिए एक एक करके हम चर्चा करते हैं। ये एकाना क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है? ये है लखनऊ में, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका नाम रखा गया है पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नाम पे, लखनऊ में है, ध्यान रखिएगा। इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम ये दिल्ली में है। फिरोज शाह कोटला स्टेडियम ये भी दिल्ली में है और इसी का नाम जो है रखा गया है अरुण जेटली के नाम पर। मोटेरा क्रिकेट स्टेडियम ये इंपॉर्टेंट है, यह दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम है और इसका एक और नाम है सरदार पटेल क्रिकेट स्टेडियम और ये अहमदाबाद गुजरात में है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि इंदिरा रसोई योजना के तहत राजस्थान सरकार ने कितने रुपये प्रति प्लेट पौष्टिक भोजन गरीबों को देने की घोषणा की है? तो हम लोगों ने कई बार चर्चा किया है कि इंदिरा रसोई योजना किस राज्य से संबंधित है, तो ये राजस्थान से है। और कितने रुपये प्रति प्लेट पौष्टिक भोजन देने की घोषणा की गई है, इस पर हम लोगों ने चर्चा नहीं किया था। तो ये दिया गया है आठ रुपये प्रति प्लेट, आपको याद रखना होगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वर्तमान में राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं श्री अशोक गहलोत। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में किस देश ने विश्व की पहली बायोनिक आंख तैयार की है? तो देखिए ये बायोनिक आंख के जरिए जो दृष्टिबाधित लोग हैं वो अब आसानी से देख पा सकेंगे, ठीक है। और बायोनिक आंख तैयार किया है किसने? ऑस्ट्रेलिया ने। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा कि हाल ही में एससीओ के अजूबों की सूची में आठवें अजूबे के रूप में किसे शामिल किया गया है? एससीओ का फुल फॉर्म क्या होता है? शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेडक्वार्टर जो है वो चीन की राजधानी बीजिंग में है। आप लोग इस प्रश्न का आंसर कमेंट करके बताइएगा। पिछले वीडियो में हम लोगों ने इसको कवर किया था और आप सभी जानते हैं कि हमारी परंपरा रही है कि एक से दो प्रश्न वीडियो के लास्ट में आपसे टेस्ट के रूप में पूछा जाता है। दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस का सफल परीक्षण कहाँ से किया गया है? ब्रह्मोस का सफल परीक्षण जो है कहाँ से किया गया है? इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइएगा। और फ्रेंड्स हमारा अगला वीडियो होगा टेस्ट नंबर 25। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो पसंद आई होगी आपको, तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और एक शेयर जरूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स आपसे विदा लेने का समय आ गया है, अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ाई करते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.